नमस्कार किसान भाइयों, आज हम सोयाबीन के बीज उपचार के बारे में जानेंगे, तो आइए शुरू करते हैं। किसान भाइयों, सोयाबीन में बहुत सारी बीमारियां आती हैं, उनमें विशेषकर फफूंद जनित बीमारियों से बचाव के लिए सोयाबीन के बीज को बुआई से पहले दो ग्राम थायरम एवं एक ग्राम कार्बनडाजिम प्रति केजी बीज की दर से उपचारित करें। इसके अलावा किसान भाई, मिश्रित बीज उपचार के लिए जैविक फफूंदनाशक जैसे कि ट्राइकोडर्मा विरिडी आठ से दस ग्राम प्रति केजी बीज की दर से उसको भी उपयोग कर सकते हैं। इन कवकनाशियों द्वारा उपचारित बीज को छाया में सुखाकर जैविक खाद जैसे ब्रेडी राइजोबियम एवं पीएसबी कल्चर दोनों को प्रत्येक की पाँच ग्राम प्रति केजी सीड की दर से उपचारित कर बुआई के लिए तुरंत उपयोग करना चाहिए एवं नए क्षेत्रों में सोयाबीन की खेती शुरू करने के लिए जैविक खाद दो से तीन गुनी एवं 10 से 15 ग्राम प्रति केजी बीज की दर से बीज उपचार करना चाहिए। किसान भाई, यह विशेष ध्यान रखें कि कवकनाशियों से बीज उपचार करने के बाद ही जैविक कल्चर या खाद का उपयोग करें, अर्थात कि एफआईआर मेथड अपनाएं, जैसे कि सबसे पहले फंजीसाइड, फिर इंसेक्टिसाइड और फिर राइजोबियम कल्चर से ही बीज उपचार करें। पीला मोज़ेक एवं तना मक्खी का प्रकोप प्रत्येक वर्ष होने वाले क्षेत्रों में थाइमेथॉक्सम 30 एफ एस दस ग्राम प्रति केजी सीड एवं इमिडाक्लोप्रिड 48 एफ एस सवा एम एल प्रति केजी सीड की दर से बीजोपचार करें।